इस वीडियो में हम जानेंगे कि whatsapp में ऑटोमेटिक photo download हो जा रहा है तो उसे कैसे ठीक किया जाता है। तो अगर आपके भी whatsapp में कोई भी फ़ोटो बिना डाउनलोड किए ही आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जा रहा है तो उसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए जानते हैं कि हम अपने whatsapp में कोई भी photo ऑटोमेटिक download हो जा रहा है तो उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो whatsapp में ऑटोमेटिक photo download हो जा रहा है तो उसे ठीक करने के लिए, उसे बंद करने के लिए सबसे पहले आपको अपना whatsapp ओपन कर लेना है। और whatsapp ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर थ्री डॉट मिलेगा तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आने के बाद आपको सेटिंग्स मिलेगा तो आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको स्टोरेज एंड डाटा मिलेगा तो आपको स्टोरेज एंड डाटा पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा व्हेन यूजिंग मोबाइल डाटा, तो आपको व्हेन यूजिंग मोबाइल डाटा पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आने के बाद फ़ोटो पर पहले से ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहता है, अगर इस पर सेलेक्ट रहेगा तो आपके whatsapp में कोई भी फ़ोटो आएगा तो अगर आपके मोबाइल का डाटा ऑन रहेगा तो कोई भी photo ऑटोमेटिक download हो जाएगा। आप उसे डाउनलोड नहीं भी कीजिएगा तो डाउनलोड हो जाएगा। तो इसे बंद करने के लिए आपको इसे क्लिक करके ऑफ कर देना है। और ऑफ कर देने के बाद यहाँ पर आपको ओके मिलेगा तो आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इतना कर देने के बाद आपके whatsapp में कोई भी फ़ोटो आएगा तो ऑटोमेटिक डाउनलोड नहीं होगा, जब आप उसे डाउनलोड करेंगे तभी वह डाउनलोड होगा। तो इस तरह से आप अपने whatsapp में ऑटोमेटिक photo download को बंद कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।